गुड मॉर्णिंग, एम जर्वीं कोर्वेडियर स्टुडेंट्स, वल्कम एको सरस्वती सिसुकुंज कोट्वाला बोर्सर, पक्षातो विशे हिंदी तो बच्चों, आज मैं हिंदी विशे में एक कहानी सुनेंगे, ओके, आपको कहानी सुनना पसंद है? मुझे रखता है, आप सब को कहानी बहुत पसंद है, तो आज मैं आपको एक बहुत से अच्छी कहानी सुनाओंगी, आप सब को बहुर से सुनना है, ओके, तो ये कहानी एक छोटी सी बच्चिस की है, जो विप्पूर आपकी तरह है, ओके, इक छोटी सी, वो भी सेके स्टें लेकिन आपसे थोड़ी सी डिफरंट है, ओके, इस बच्ची का नाम है माना, ओके, बच्ची मिन्स लट्टी, इस छोटी सी लट्टी का नाम है माना, जो बहुत ही सुन्दर है, उसके ताले बने बाल है, बहुत ही बढ़िया दिखती है, और बहुत ही होश्या है, वो इतनी हो हर विशे में टॉप करती है, वो कभी उसकी मम्मा और पापा को उसको बोलना नहीं पड़ता कि तुम पढ़ाय करने बैठो, तुम अपना होमवर्ग करने बैठो, वो इतनी अच्छी है, तो माला एक होश्यार बच्ची है, वो अपना मम्मी मपता कहां सब मांगती है, जैसे जात मांगते हो, वैसे ही वो बच्ची अपना सब कुछ काम अपने मम्मी मपता से पूझके करती है, ओके, ये स्टोरी आपको अपने बूक में, अपने लिदी की टैस्ट बूक में दी गए है, तो आप सब को ये कहानी रीड करने है, ओके, बड़ ये कहानी पढ़नी है, प मात्राओं का अभ्यस किया था, हमने आ की मात्रा, उ की मात्रा, ई की मात्रा, बड़ी की, छोटी की, बड़ाओं, छोटाओं, जितना भी हमने मात्राओं का अभ्यस किया है, वो सभी मात्राओं इस कहानी में दी करने, ओके, जिससे हमको पता चलेगा, कि जो भी मात्राओं ह हमने सीखी है क्या उसको हम अच्छी तरह से पढ़ सकते हैं नहीं तो उसी मात्राओं के अभ्यस के लिए ये कहाने आपको पढ़नी है तो लेट से लिए तो ये कहानी आपको अपनी टैस्ट बूक में पेज नमबर 63 पर मिलेगी तो आपको अपनी टैस्ट बूक ओपन कर लिए और उसमें पेज नमबर 63 पर ये कहानी कहानी है तो देखते हैं कि माला इस कहानी क्या है माला इदर आप यहां पर कोई माला को बुला रखा है किताब और वो उसको किताब पढ़नी को कैसे रखा है जैसे फीचर प्लास में आपको किताब पढ़ने के लिए कहा जा रहा है एक गिलास दूद पी एक गीलास दूद पी ओके अब उसको दूद पीने के लिए कहा जा रहा है दूद पी कर अपनी किताब की एक कहानी सुना दूद पी कर अपनी किताब की एक कहानी सुना इसके बाद बोला जाता है कि दूध पी कर एक कहानी सुना माला दूध पी कर एक अच्छी सी कहानी सुना थी है अब अब दुध तान दुध जाद तो यहां में माला कर दुध जाने कर एक कहानी warrior फूला खर्द कर ला फूल खर्द कर ला उसको फूल खर्द लीकर एक कहानी जाता है इसको बोला जाता है कि तू फूर खरी कर ला माला यह बात सुन माला यह बात सुन कर माता तीता का कहना माना और माला यह बात सुन कर अपनी माता और तीता का कहना मानती है सच कहना, इसको कहा जाता है कि हमेशा सच बोलना, कभी जुट मन बोलना, क्योंकि जुट बोलना पाप है, अगर हम सच होते हैं, तब बगमल भी हमारा सच देते हैं, तो यह हमाला को कहा जाता है कि हमेशा सच बोलना, अपना मन साफ रखना अपना अपना मन मन साफ साफ रखना रख ना अपना मन साफ रखना अपने मन में कभी किसी के लिवव मन रखना सबको प्यार करना कोगे कभी किसी से नफरत मत करना अमेशा अपना मुन सभाव रखेंगे आज का आज का काम कोगे काम कल कर पर न ताल लगना कोगे कल तो यहां पर मारा अपन पहज आता है कि आज का काम में बतुं आज ही करना उसको कल पर मर ताल आज काम आज नहीं करेंगे तो कल का काम डबल हो जाएगया तो कल को काम और कल काम दोनों काम एक साज करने पढ़ेंगे तो यहां माला को सीख दी जाती है कि आज का काम आज ही करना, कल पर मत छोड़ना तो बच्चों मुझे आशा है कि ये कहानी आपको पसंद आए दिया को कि इस कहान में माला को अच्छी अच्छी सीख दी जाती है उसको कहा जाता है पढ़ने के लिए, काम करने के लिए, उसका माधा पिता का कहना मानने के लिए और कल का काम, आज का काम कल पर लोगत दालना और हमेशा सब को प्रेंबव, हमेशा सब के लिए प्रेंबव रखने के लिए कहा जाता है तो बच्चों इस कहानी से आपको भी हैं सिखना चाहिए कि आपको भी अपने माता की तका प्रहा मारना चाहिए समय सर पढ़ना चाहिए अच्छे से सबसे बात करनी चाहिए सब का काम करना चाहिए कभी किसी से जब्रा और मफ्रत करनी करनी चाहिए और आज का काम आज ही करना चाहिए तो बच्चों मुझे आशा दाएगी ये कहाने आपको बहुत पसंद आएगी और आपकी माला के तरह अच्छे अच्छे काम करेंगी अब हम थोड़ी मात्राओं का भी अभ्यास कर लेए जो भी मात्राओं हमने सीखी है उसका थोड़ा सा अभ्यास कर लेएगी तो चलो देखते हैं ओके बच्चों तो इस तरह हम सीखी हुई मात्राओं का अभ्यास करेंगी रिक स्थार बढ़िए तो हीर दिखार है आखी मात्रा की दो सब एकी मात्रा दो सब दर इतने हैं ही की मात्रा की दो सब यह की छोटी की इने तो चोटी की के दो सब बढे की तो बड़ी की की दो सबू को छोटा ओ ने छोटे की दो सब और बड़ाostic that लिखने हैं, हम फिर से एक पर मात्रा उट अभ्यास कर लेते हैं, ओके, आगी मात्रा को ऐसे, सब्ते के पीछे ऐसे लख़ी रफ़ पर ओके, लिखा जाता है, छोटी की की मात्रा को व्यंजन के आगी चत्री बना का लिखा जाता है, बड़ी की मात्रा को व्यंजन के पीछे ख़़ा जब कर लिखा जाता है, छोटो की मात्रा को उख़़ कर लिखा जाता है, किस तरह हैं, और बड़ी की मात्रा को उख़़ कर लिखा जाता है, ये आपकी मात्रा है, ये छोटी पीखी मात्रा है, जो वियंज़के आगे पीखी जाती है, छोटी बादा है, ये बड़े पीखी मात्रा है, जो वियंज़के पीछे रखकर पीखी जाती है, ये छोटे उखी मात्रा है, जिसको उपकड कर दिखा जाता है, और ये बड़े ए इस मात्रा में जो कड़क जूपकर लीखा जाता है इसी मात्रा के δोद दो सब्द हमें लुखने है पहले आगी मात्रा के दोसर, तो溜़ दोसर ताला और माला दिखें यहां पर आगी मात्रा लुखी गई है ताला माला ओके, हीखि मात्रा के दो सब, छोती हीखि मात्रा के दो सब, निधनेOoh जो छोती हीखि मात्रा है, वो गें जतें, आगे विखें जातले हैं इसले ही टि दि, गी ल री तो यहां के अगे देजन के आगे चत्री बात्रा जो मात्रा लिखी गई देए वच्छोटी इती मात्रा है बड़ी इती मात्रा बड़ी इती मात्रा के दोस्त लिखी है तो बड़ी इती मात्रा में पीछे लिखी है गर्जन के पीछे लिखने है इसके दिए लग कर दी ओके अब छोटे उठी मात्रा के दोसा लिखिए तो छोटे उठी मात्रा को उपड को देट कर लिखाज़ता है तो इसके लिए दनुशब ओके एंद दनुशब और क्या हम लिख सकते है फूलब बड़ी उठी मात्रा के दोसा लिखिए जर उसके साथ दूपकान भी लिख सकते है फूपकान अब साथ बड़ी उठी मात्रा के दोसा लिखने है बड़ी इनके मात्रा के दोसा लिखने है तराजू तराजू और मुली इस तरह से आपको और भी कही साथ लिखने है इसका हमने फिर्फ पुल्रा वर्टन ज्रीशन की जाने के आपको बच्चों और भी इसके बहुता अभ्यास करना फिर मुझे आशा रहे के आपको सभी मात्रा होगा उच्छी तरह से अभ्यास हो गया होगा और आप सभी देश सारे हुदा होगे इसी मात्रा होगे रिखेंगे इसी के साथ अमारा आज का ये टॉपिं खतम होता है दन्यम्यत